Hello friends, welcome to Jarvis Campus. आज हम बात करने वाले हैं कि बड़े वाले नंबर और छोटे वाले नंबर जो होते हैं उनको सिंप्लीफाई नंबर में लिखना हो तो कैसे लिखेंगे, और उसको कंपेयर करना हो बड़े और छोटे नंबर्स को तो वो कैसे करेंगे। तो जैसे कि यहाँ पे आप देखो तो आपके समक्ष एक नंबर दिख रहा है। अब बोलोगे कि ये नंबर तो बहुत बड़ा नंबर है, क्यों? क्योंकि आप लोगों ने तो लाख, दस लाख या फिर करोड़ या दस करोड़ तक ही आप लोगों ने नंबर पढ़े, राइट। पर ये नंबर जो है उसको अगर मेरे को एक्सप्रेस करना है, उसको बोलना है तो हम कैसे बोल पाएंगे? One, tens, hundred, ten thousand ऐसा करेंगे? नहीं, यहाँ पे इसको हम डेसिमल पॉइंट के थ्रू एक्सप्रेस करेंगे। डेसिमल पॉइंट के थ्रू एक्सप्रेस करना है तो पहले तो यहाँ पे हमें पता होना चाहिए कि डेसिमल पॉइंट है सही ये नंबर में। तो बोलेंगे कि हाँ, पर दिख नहीं रहा है, क्यों? कि ये जो लास्ट वाला ज़ीरो है उसके बाजू में ही डेसिमल पॉइंट है। अभी यहाँ पे हम डेसिमल पॉइंट के थ्रू यहाँ पे डिनोट करने जा रहे हैं तो हम क्या कह पाएंगे कि one point five multiplied by ten raise to the power क्या आएगा, क्या लिख सकता हूँ मैं यहाँ पे? तो कि पहले तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, तो ये जो हमारा बड़ा वाला नंबर है उसको क्या करेंगे, तो कि किससे डिवाइड करेंगे, किसी ना किसी नंबर से तो डिवाइड करना ही पड़ेगा। जैसे कि टेन हो गया या हंड्रेड हो गया, थाउजेंड या टेन थाउजेंड या लाख या वन लाख से या फिर टेन लाख से उसको हम डिवाइड करते। तो कि पहले डिवाइड करने के लिए वो चेक करना पड़ेगा कि ये जो डेसिमल पॉइंट है वो कितने नंबर्स आगे जा रहा है। तो कि यहाँ पे सबसे लास्ट वाला ज़ीरो से लेके काउंटिंग करे फाइव तक के नंबर, तो कि वो कितने डिजिट है उतने वाले ज़ीरो वाले टेन से हम यहाँ पे डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पे आप देखो कि वन फाइव फिर टोटल कितने ज़ीरोज़ है, यहाँ पे एट ज़ीरोज़ है और हम लिख रहे हैं वन पॉइंट फाइव, यानी कि यहाँ पे टोटल नाइन डिजिट है। जो हमारा डेसिमल पॉइंट है वो कहाँ जा रहा है, लेफ्ट की तरफ जा रहा है। तो यानी कि अगर लेफ्ट की तरफ अगर वो जाता है हमारा डेसिमल पॉइंट, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो पूरा नंबर है, पूरा नंबर उसको किसी ना किसी से डिवाइड करना पड़ेगा। तो कि किससे डिवाइड करेंगे हम, तो कि किससे डिवाइड करेंगे हम, तो कि हमने क्या बोला था कि टेन, हंड्रेड या थाउजेंड ऐसे ही किसी से हम डिवाइड करने वाले थे, पर उसमें कितने ज़ीरो आने चाहिए थे वो पता नहीं था। तो हमने पता पहले बोला कि डेसिमल पॉइंट जितने डिजिट लेफ्ट में जाएगा उतने ही ज़ीरोज़ वाले डिजिट से हम डिवाइड करेंगे। यानी कि यहाँ पे जो डेसिमल पॉइंट है वो कितने डिजिट लेफ्ट में जा रहा है, नाइन डिजिट लेफ्ट में जा रहा है। यानी कि हमने यहाँ पे क्या किया, वन पॉइंट फाइव आंसर अगर लिखना है तो हमने यहाँ पे कितने डिजिट से यहाँ पे इसको डिवाइड किया, यानी कि वन के बाजू में अगर नाइन जीरोस लिख लेते उतने नंबर बड़े नंबर से यहाँ पे हमने इसको डिवाइड किया है। तो यहाँ पे इसको डिवाइड करना है तो क्या ऐसे ही डिवाइड करेंगे? नहीं, जिस नंबर से हम डिवाइड करते हैं वही नंबर से हम यहाँ पे मल्टीप्लाइड भी करते हैं, आप लोगों ने पढ़ा था, राइट। तो यानी कि वन के बाद में नौ ज़ीरो वाले नंबर से अगर यहाँ पे हम डिवाइड कर रहे हैं तो वन के बाजू में नौ ज़ीरो वाले नंबर से ही यहाँ पे मल्टीप्लाई भी करेंगे, राइट। तो अभी यहाँ पे ये तो डिवीजन अप्लाई होगा, वन पॉइंट फाइव बन गया। पर ये जो वन के बाजू में टेन, ये जो वन के बाजू में नौ ज़ीरो वाला नंबर है उसको हम क्या करेंगे, तो कि उसको ही हम ten raise to the power में लिखेंगे। तो कि कितना लिखेंगे, तो कि कितने ज़ीरो है, नौ ज़ीरो है, यानी कि ten raise to the power nine लिख लेंगे। यानी कि हमारा सिंप्लीफाइड आंसर क्या आया, one point five multiply by ten raise to the power nine. तो अभी आपने देखा कि ये कितना बड़ा नंबर था जिसको हम बोल भी नहीं सकते, और उसी को हमने क्या कर दिया, छोटे नंबर में डिनोट कर दिया जिसको हम इजीली बोल पाएंगे। अभी ये तो बहुत बड़ा नंबर हो गया, कोई छोटा वाला नंबर ले लेते हैं जैसे कि zero point zero zero one six. तो आप देखो यहाँ पे कि zero point zero zero one six है, यानी कि हम यहाँ पे इसको ऐसे ही 1.6 के अगर अकॉर्डिंग हमें यहाँ पे इसको डिनोट करना है तो हम कितने नंबर से यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे। तो चेक करो कि हम डेसिमल पॉइंट को कितना डिजिट यहाँ पे चेंज कर रहे हैं। यहाँ पे हमें डेसिमल पॉइंट कहाँ ले जाना पड़ेगा, राइट हैंड साइड पे ले जाना पड़ेगा। तो यानी कि डेसिमल पॉइंट यहाँ पे राइट साइड जाता है तो कितने डिजिट राइट साइड जाएगा, zero point zero zero one six है, हमें लाना है 1.6, यानी कि तीन डिजिट यहाँ पे राइट में गया, यानी कि 1.6 मिल जाएगा। अभी यहाँ पे तीन डिजिट राइट में जा रहा है, यानी कि वन के बाजू में तीन जीरो वाले नंबर से यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो ही ये राइट हैंड साइड में जाएगा ना। तो यहाँ पे देखो थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दिया, अगर थाउजेंड से मल्टीप्लाई किया है तो डिवाइड भी करना पड़ेगा वो नंबर को, यानी कि थाउजेंड से डिवाइड भी कर दिया। अभी यहाँ पे आप देखो तो ये zero point zero zero one six और ये थाउजेंड मिलके क्या बन जाएगा, 1.6। डिवीजन में तो थाउजेंड है ही, ये थाउजेंड को अगर एक्सपोनेंट्स और पावर के अकॉर्डिंग में लिखना है तो हम लिख पाएंगे ten raise to the power three. यहाँ पे अभी देखो तो कि ये नीचे की तरफ है, इसको ऊपर ले जाना हो ten raise to the power three को, तो हम क्या करेंगे, तो कि one point six multiply by ten raise to the power minus three कर देंगे। क्या करेंगे, माइनस थ्री, जो हमने फर्स्ट टाइम में पढ़ा था नेगेटिव पावर दिखाने के समय में, राइट। तो अभी ये हो गया one point six multiply by minus three. तो यहाँ पे अभी आपको इजीली कोई भी नंबर बोला जाए और डेसिमल पॉइंट को किस तरफ हमें लगाना है और कितना आगे लगाना है वो डिसाइड करके ही हम ten raise to the power set कर पाएंगे। तो यही था आपका exponent and power chapter. Thank you.